सॉल्यूशन है भाई इसके अंदर देखो, एक तो आपको relation दिया हुआ है भाई, relation क्या है, ए कोमा बी है, क्या है, such that A and B belonging to natural number and क्या दिया हुआ है कि A square equal to B, sorry A equal to B square, A equal to B square, ठीक है। तो यहाँ से कौन कौन से क्या होंगे, आर द फॉलोइंग ट्रू, यानी कौन कौन से फॉलोइंग ट्रू होंगे वो देखते जाइएगा, ठीक है। ये आपको एक relation दिया हुआ है, ठीक है भाई, देखते हैं। और ये किस में है, ए और बी अपने नेचुरल नंबर्स में है, ठीक है। तो यहाँ से देखो, यहाँ पे पहला फर्स्ट वाला लो भाई, आपको गिवन है कि इसमें यदि ए से ए आता है तो देखिएगा कि क्या है, ये हमेशा ही ट्रू थोड़ी ना होता है कि ए का और उसका खुद का स्क्वायर हमेशा ही बड़ा यानी इक्वल थोड़ी ना होता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए देखता हूँ मैं, तो क्या यदि ए कोमा ए है, आपको ये देखना है, तो ये क्या है भाई, इसके relation के अकॉर्डिंग क्या आएगा भाई, यानी कि relation के अकॉर्डिंग ए है वो आपका देखो इस relation में है, ठीक है, मान लिया कि इसमें है, तो देखने पे, और यहाँ से ए है वो किस में है, नेचुरल नंबर में है, तो ये इस वाली प्रॉपर्टी को सेटिस्फाइड करना चाहिए। देखते हैं भाई सेटिस्फाइड करता है, ए है वो ए स्क्वायर के इक्वल है, यानी कि ये हमेशा ही ट्रू थोड़ी ना होता है। ये देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ आप, हम्म, ये हमेशा ही ट्रू नहीं होता है। कैसे, देखो इसके लिए देखो अब ये हमेशा ट्रू नहीं है ना, तो इसके लिए काउंटर एग्जाम्पल देखते हैं। देखो काउंटर एग्जाम्पल क्या है भाई, काउंटर एग्जाम्पल में देखो यदि आप देखो टू कोमा टू लोगे और वो इस relation में है, मान लिया कि है, तो वो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाइड करना चाहिए। देखते हैं कि यार वो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाइड, टू किसका है, नेचुरल नंबर में, तो देखिएगा कि यहाँ पे देखो टू है और यहाँ से टू है और टू का होल स्क्वायर है, तो क्या ये इसके इक्वल है, नहीं है भाई। इसका मतलब जो ये वाला है वो क्या होगा, ए कोमा ए है वो does not belonging to relation, ठीक है, for all A belonging to natural number. ये क्लियर है यहाँ तक, तो ये नहीं बिलोंग करेगा, इसका मतलब ये स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। समझ में आ गई बात। इस, इसी प्रकार से हम काउंटर Examples देखते जाएंगे, सभी में यही होगा। यानी कि सेकंड पार्ट में भाई इसमें बोला है कि जो ए है और बी है वो आपके relation में होने चाहिए, ठीक है, जो कि इम्प्लाई क्या करना चाहिए, जो कि बी ए है वो भी क्या होना चाहिए, आपका relation में होना चाहिए, जो कि ये ट्रू नहीं है, विच इज नॉट ट्रू, भाई कैसे नहीं है, इसका देखिए काउंटर एग्जाम्पल देखते हैं। अब देखिएगा कि किसी भी चीज़ का काउंटर एग्जाम्पल कैसे बनाते हैं, ये थोड़ा सोचने का विषय है अपने लिए कि हम पहले डायरेक्ट कैसे जाएं, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा सा ऐसा सोचो कि भाई ऐसे कोई दो नंबर सोचो भाई जिनका स्क्वायर तो इक्वल हो। पहले तो ये सोचो कि कहीं भी दो नंबर हैं जिनका स्क्वायर यानी कि वो नंबर और उसके यदि दूसरा नंबर है तो उसका स्क्वायर क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो ऐसा नंबर क्या हो सकता है भाई, ऐसा कौन सा पेयर ले। तो थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो पहले सोचेंगे यार वन वन से तो कुछ काम नहीं बन रहा है, तो यहाँ पे क्या करेंगे वन प्लस वन, ये तो है ही है, ये तो क्या हो गया वन, तो फिर इसका यदि आप अपोजिट करोगे तो वन का वन, ये तो यहाँ पे सेटिस्फाइड कर रहे हैं, कुछ एलिमेंट है जो कि सेटिस्फाइड कर रहे हैं। अब थोड़ा सा देखिएगा कि मैं थोड़ा इधर जा रहा हूँ कि टू थ्री यानी दोनों ही डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट हो, ये बात भी नहीं बनी। कैसे, क्योंकि ए आ गया टू और ये कितना आ गया नाइन, ये तो पहले ही खुद ही पहले ये वाली कंडीशन तो सेटिस्फाइड कराओ, इसकी ए कोमा बी है वो तो क्या होना चाहिए इस relation में होना ही चाहिए, लेकिन पहले तो ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड नहीं हो रही तब भी कुछ काम नहीं चला भाई। यानी कि इन दोनों में यदि हम डिस्टिंक्ट एलिमेंट ले रहे हैं तब भी कोई काम नहीं चल रहा है। क्या इन दोनों में कहीं पे टू टू को सेम लेके काम चल रहा है क्या अपना? देखो भाई टू को रखोगे तो टू आया, फिर टू का होल स्क्वायर किया तो यहाँ पे देखने पे आपको देखो टू इक्वल टू फोर आया, यहाँ पे भी कुछ काम नहीं हो रहा, यानी कि ये यहाँ पे कर रहा था लेकिन यहाँ पे नहीं कर रहा है, यानी कि सारे नेचुरल नंबर्स के लिए, सभी नेचुरल नंबर्स के लिए नहीं कर रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई यहाँ तक। अब आगे क्या करते हैं, आगे के लिए देखो भाई अब यानी कि हमने क्या ले लिया, कोई डिस्टिंक्ट अलग अलग नेचुरल नंबर भी ले लिए, सेम नेचुरल नंबर भी ले लिए, और बचता क्या है नेचुरल नंबर में भाई, ये देखो ओड इवन भी आ गए, बचता क्या है। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो सर थोड़ा ये सोच सकते हैं क्या हम ये कि एक नंबर ले लें उसका स्क्वायर ले लें तो थोड़ा काम बन सकता है अपना। तो इसी प्रकार यदि ये इसका अपोजिट लेके देखते हैं भाई, यहाँ पे क्या अपोजिट लेके अपनी कहानी बैठी नहीं बैठी, देखो फोर है तो यहाँ पे देखो एक की वैल्यू फोर है, टू की वैल्यू क्या आ गई फोर आ गई, इसका मतलब ये यहाँ पे तो सेटिस्फाइड कर रहा है। कैसे भाई, इसको देखो क्या कर रहा है, यानी एक की जगह तो फोर आ गया, बी की जगह टू का होल स्क्वायर आ गया, इसका मतलब फोर इक्वल टू फोर, ये फोर इक्वल टू फोर होता है। अब इसका अपोजिट करो भाई, कैसे अपोजिट, टू का फोर, ये क्या ये भी सेटिस्फाइड करता है क्या, यहाँ पे टू की जगह तो टू है और फोर की जगह फोर का होल स्क्वायर करो, बी की जगह तो टू आएगा, वो कभी सिक्सटीन के इक्वल नहीं आएगा। ये इसका काउंटर एग्जाम्पल है। तो हमें थोड़ा सोचना पड़ेगा काउंटर एग्जाम्पल देने के लिए, वो इस तरीके से सोचते हैं, ठीक है। तो अब देखो हम डायरेक्ट वे में देखते हैं इसको कैसे क्या करते हैं।
ठीक है, डायरेक्ट वे में। अब डायरेक्ट वे देखिएगा, यहाँ से a equal to B square, ठीक है, यहाँ पे अब देखो कि हमें ये वाला चाहिए, तो इसके लिए पहले हम काउंटर एग्जाम्पल देखेंगे भाई। पहले हमें काउंटर देखने के लिए पहले जो प्रॉपर्टी वो पहले वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड होनी चाहिए। इसके लिए देखो हमारे पास एक ऐसा एलिमेंट बैठा हुआ है, वो क्या है कि फोर कॉमा टू है, वो तो आपके relation में है। कैसे भाई देख लो इसको कि फोर है और टू का होल स्क्वायर है, तो ये इसके relation को सेटिस्फाइड कर रहा है। ये क्या है, फोर इक्वल टू फोर है, इसका मतलब करेक्ट है। अब इसी में यदि हम इसका देखो रेसिप्रोकल यानी इसका अपोजिट करो, ये आपका ए था, ये आपका बी था, आपको बी को पहले रखो फिर ए को रखो, ठीक है, ये आया फोर। अब की बार देखो क्या करने वाले, ये आप, आपको रखना है कहाँ पे, ए के स्थान पे, तो ए पे क्या रखोगे, टू रखोगे, बी की जहाँ पे क्या रखोगे, फोर। तो यहाँ से देखो ये कि टू है वो इक्वल टू क्या होता है क्या, सिक्सटीन, ये कभी भी नहीं होता, नेवर नहीं होगा भाई, इसका मतलब ये ट्रू नहीं है। यहाँ तक क्लियर है। तो ये जो हमने एक एग्जाम्पल जो यहाँ पे पकड़ा था वो यहाँ पे नहीं हो रहा। जनरली किस यदि एक भी आपको काउंटर एग्जाम्पल मिल जाता है ना तो फिर वो क्या होता है, स्टेटमेंट ट्रू नहीं होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। अब इसी प्रकार देखिएगा आगे का कोई थर्ड नंबर में भी वही है, थर्ड वाला भी इसी में भी हमें काउंटर एग्जाम्पल ही करने पड़ेंगे भाई। थर्ड वाला भी क्या है, नॉट ट्रू है, ठीक है। अब इसके लिए क्या, क्या करेंगे, यदि कोई स्टेटमेंट है यदि नॉट ट्रू है तो उसका काउंटर एग्जाम्पल देंगे, वही काम करेंगे। तो काउंटर में थोड़ा सा इस तरीके का सोच लीजिएगा कि आप क्या सोच सकते हो कि भाई यहाँ पे तो लिख लो सिक्सटीन और यहाँ पे लिख लो फोर, ये आपका देखो relation में बिलोंग करेगा। कैसे, क्योंकि सिक्सटीन ए आ गया और इसका आ गया फोर, ठीक है। यहाँ पे फिर यहाँ पे आप कर लो क्या, ए, ए तो कर लो फोर और इधर कर लो टू। यहाँ पे देखोगे तो ये भी आपका क्या होगा एंड ये भी क्या होगा, relation में बिलोंग करेगा, ठीक है। अब अपने को प्रूफ क्या करना था कि इसका ए, अब इसका ए तो ये है और इसका सी ये है, ये पकड़ो। तो हमें प्रूफ क्या करना है कि भाई यहाँ से ये जो है ना सिक्सटीन और ये फोर, क्या ये भी क्या इसमें बिलोंग करता है रे, कि ये relation में है, इसको चेक करो भाई, चेक इट, ठीक है, इसको चेक करना है। तो चेक करेंगे भाई, कैसे करेंगे, जो relation बोला है वो ये तो दोनों सेटिस्फाइड कर रहे हैं, ठीक है। अब ये चेक करेंगे तो ये देखो क्या हो रहा है, यहाँ से क्या सिक्सटीन का ये ए आया और यहाँ पे देखो सिक्सटीन ए आया और यहाँ पे टू है भाई, यहाँ पे क्या है टू, क्योंकि ये बीच वाले फोर फोर गए, यहाँ पे टू बचा, तो अब ये आएगा टू, फिर यहाँ पे टू का होल स्क्वायर आएगा। क्या ये इक्वल है सिक्सटीन इक्वल टू फोर? ये तो इक्वल ही नहीं है, इसका मतलब ये नहीं आएगा। दैट मीन्स यहाँ से देखो कि क्या, कि ये क्या है सिक्सटीन कॉमा सिक्सटीन कॉमा टू है, तो इसको क्या करना है अपने को देखना है कि भाई ये कॉमा ये बिलोंग करता है नहीं करता है। तो यहाँ से हमने चेक किया, इसको चेक किया तो ये बिलोंग नहीं करा। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं भाई सिक्सटीन, सिक्सटीन है वो does not belong to R. ये यदि ये दोनों प्रॉपर्टीज तो होल्ड हो रही है लेकिन ये थर्ड वाला नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये इम्प्लाई नहीं होगा। तो यहाँ तक देखिए ये थोड़ा प्रूविंग के क्वेश्चन है जिनको हमें थोड़ा ध्यान से देखना पड़ता है। जो नॉट ट्रू होता है उनके लिए हमें काउंटर देखने पड़ते हैं इस तरीके के, भाई ये इसको सेटिस्फाइड कर रहा है, देखा आपने सिक्सटीन और इसका भी होल स्क्वायर के ए की वैल्यू सिक्सटीन है, बी की क्या है, बी का होल स्क्वायर सिक्सटीन हो गया। यहाँ पे देखोगे तो फोर आ गया, टू का होल स्क्वायर फोर, यानी कि ये दोनों प्रॉपर्टी इसको सेटिस्फाइड कर रहे हैं, बट ये थर्ड वाला है वो सेटिस्फाइड नहीं करेगा। यहाँ का ए ले लो, यहाँ का सी ले लो, ठीक है। यहाँ से जैसे आप लोगे तो सिक्सटीन और टू आएगा। अब सिक्सटीन और टू को चेक करो भाई, क्या ये एक इस relation में आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखेंगे तो भाई सिक्सटीन तो ऐसा ऐसा टू का होल स्क्वायर फोर, तो ये नहीं बिलोंग करेगा, इसका मतलब ये थर्ड वाली प्रॉपर्टी नॉट ट्रू है।